दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये बोर्ड का सॉकेट और स्विच है, ये दोनों ख़राब हो गया है। इस बोर्ड का सॉकेट और स्विच में कभी-कभी इलेक्ट्रिक short circuit हो जाता है, तो इस प्रॉब्लम को रिपेयर करके मैं आज आप लोगों को दिखाऊंगा। पहले इस प्लग को रिपेयर करूंगा मैं। इस प्लग को रिपेयर करने के लिए ये जो स्क्रू है इसको पहले ऐसे खोलना होगा। अब इसको खोलते हैं ऐसे, और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं अंदर में ये ऐसे लगा रहते हैं यहाँ पर ऐसे ये दोनों, और बाहर से यहाँ पर प्लग अंदर जाता है इस दोनों इस दोनों की हॉल से। अब आप लोग इसको ध्यान से देखना, ये जो देख रहे हैं आप लोग ये लूज हो जाता है कभी-कभी। ये लूज होने के कारण यहाँ पर short circuit होता है। अब इस प्रॉब्लम को रिपेयर करने के लिए इसको ऊपर में सोल्डरिंग कर देना होगा। अब आप लोग देख सकते हैं मैं यहाँ पर सोल्डरिंग करूँगा। यहाँ पर यहाँ पर सोल्डरिंग करने से ये कभी लूज नहीं होगा। अब मैं यहाँ पर ऐसे सोल्डरिंग कर दिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं। अब यहाँ पर इसको ऐसे सोल्डरिंग कर देने से ये कभी लूज नहीं होगा, आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद इसको भी यहाँ पर सोल्डरिंग करना होगा ऊपर में, ये भी लूज है, यहाँ पर सोल्डरिंग कर दूंगा मैं यहाँ पर। अब मैं इसको यहाँ पर ऐसे सोल्डरिंग कर देता हूँ। ये सोल्डरिंग हो गया है। अब आप लोग देख सकते हैं ये भी कभी लूज नहीं होगा। ये दोनों को मैंने सोल्डरिंग कर दिया है। अब यहाँ पर कभी भी short circuit नहीं होगा। जब यहाँ पर प्लग लगा देंगे ये short circuit नहीं होगा। आप लोग देख सकते हैं ये प्लग पूरा फिट हो गया है, यहाँ पर लूज नहीं हो रहा है, तो ये short circuit नहीं होगा। अब इसको यहाँ पर फिट कर देना होगा पहले जैसा, और उसके बाद इसको यहाँ पर लगा देना होगा स्क्रू को। अब मैं स्क्रू को टाइट कर लेता हूँ। अब ये प्लग बिल्कुल रिपेयर हो गया है। इस प्लग में कभी भी short circuit नहीं होगा। आप लोग देख सकते हैं ये प्लग पूरा फिट हो गया था। और उसके बाद इस स्विच को रिपेयर करना होगा। इस स्विच को रिपेयर करने के लिए पहले पीछे का ये जो स्क्रू है इसको पहले खोलना होगा। और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं ये दो होल है, इस दो होल में और एक स्क्रू लगा रहते हैं अंदर में। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इस स्क्रू को, उसके बाद इस स्क्रू को खोलना होगा ऐसे। और ये स्क्रू खोल गया है, आप लोग देख सकते हैं ये स्क्रू अंदर लगा रहते हैं। और उसके बाद इस स्विच को खोलना होगा। सब आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये इस होल से स्क्रू अंदर जाता है। अब आप लोग देख सकते हैं इस स्विच में ये जो लगा रहते हैं यहाँ पर ही फिट रहता है ये स्क्रू। यहाँ पर ऐसे आप लोग देख सकते हैं ये स्क्रू यहाँ पर लगा रहते हैं। और उसके बाद इस स्विच की ये जो बाहर का हिस्सा है इसको समझना होगा। ये स्विच जब ऑन होता है तो ये जो पॉइंट है और ये जो दूसरा पॉइंट है ये लग जाता है, दोनों ऐसे लग जाता है, आप लोग देख सकते हैं। अब ये स्विच लूज हो गया है, इसीलिए यहाँ पर short circuit होता है। तो इस प्रॉब्लम को रिपेयर करने के लिए यहाँ पर सोल्डरिंग करना होगा। अब मैं स्विच की यहाँ पर सोल्डरिंग करूँगा ऐसे, इस पॉइंट पर पहले सोल्डरिंग करते हैं ऐसे।
अब ये स्विच लूज नहीं होगा ये पॉइंट। अब यहाँ पर शॉर्ट सर्किट नहीं होगा कभी भी। इसको मैंने सोल्डरिंग कर दिया है, आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद इस स्विच को यहाँ पर भी सोल्डरिंग करना होगा अंदर में, इस पॉइंट में। तो ये यहाँ पर मैंने इसको सोल्डरिंग कर दिया। आप लोग देख सकते हैं दोनों को मैंने यहाँ पर सोल्डरिंग कर दिया है। अब ये स्विच कभी भी शॉर्ट सर्किट नहीं होगा और लूज भी नहीं होगा। अब इस स्विच को पहले जैसा फिट करना होगा। फिट करने के लिए इसको यहाँ पर ऐसे लगा देना होगा अंदर, और उसके बाद इस स्विच को यहाँ पर ऐसे लगा देना होगा, यहाँ पर ऐसे आप लोग देख सकते हैं। और उसके बाद ये जो स्क्रू है, स्क्रू का ये जो भाग है, इसको यहाँ पर पहले लगा देना होगा। यहाँ पर इसको अब मैं यहाँ पर ऐसे लगा देता हूँ। और उसके बाद इसको टाइट कर देना होगा स्क्रू को। अब यह स्विच पूरा फिट हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। फिर से एक बार टाइट कर देता हूँ। अब यह स्विच पूरा रिपेयर हो गया है। इस स्विच को अब मैं आप लोगों को चेक करके दिखाऊंगा यह काम करता है या नहीं। ये स्क्रू को यहाँ पर ऐसे लगा लेते हैं। आप लोग देख सकते हैं ये स्विच पूरा रिपेयर हो गया है। अब आप लोगों को ये स्विच चेक करके दिखाऊंगा इस मल्टीमीटर में। अब आप लोग देख सकते हैं ये स्विच को मैं ऑन करूँगा। आप लोग देख सकते हैं मल्टीमीटर में रीडिंग शो हो रहा है। फिर से ऑफ कर दिया, फिर से अब मैं ऑन करूँगा इस स्विच को। आप लोग देख सकते हैं ये रीडिंग शो हो रहा है, तो ये स्विच बिल्कुल रिपेयर हो गया है। और फिर से इस प्लग और स्विच को यूज़ कर सकते हैं।